Hello everyone, welcome back to the channel PES classes and this is Varun Mahajan. तो चलिए uh, देख लेते हैं हम नेक्स्ट uh, लेक्चर हमारा इंटरनेशनल uh, ऑर्गेनाइजेशन का, ठीक है। देखो यहाँ पे uh, हम डिस्कस करेंगे, यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे, uh, पहले तो हम बात करेंगे किसकी, United Nation Industrial Development Organisation की, ठीक है। तो अब ये है क्या United Nation Industrial Development Organisation, या फिर आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो UNIDO, ठीक है। तो अब इसकी बात करते हैं। देखो बेसिकली हम बात करें, ये प्रमोट करता है इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट को। ये बोलता है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो इंडस्ट्रीज़ वगैरह जो है वो लगाई जाए। क्यों? क्योंकि ज़्यादा अगर इंडस्ट्रीज़ लगाई जाएंगी तो जो पॉवर्टी है उसको रिड्यूस किया जाएगा। क्यों? क्योंकि इंडस्ट्रीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लगेंगी, लोगों को जो है एक जॉब अपॉर्चुनिटी मिलेगी, लोग वहाँ पे जो है एक आप बोलोगे कि एक रोज़गार वाला जो है एक सिचुएशन हमें जो है कंडीशन जो है वो देखने को मिलेगी। तो लोगों को जब जॉब मिलेगी तो जो पॉवर्टी है, लोगों को जब पैसा कमाएंगे तो ऑब्वियसली बात है पॉवर्टी हमें जो है कई हद तक जो है वो कम होती हुई देखने को मिल सकती है। फिर हम बात करते हैं कि अब यहाँ पे ये बोला गया था कि जब इंडस्ट्रीज़ की इस्टेब्लिशमेंट की जाएगी तो ये कंसेप्ट को आपको दिमाग में रखना है कि इन्वायरमेंट की स्टेबिलिटी रहनी चाहिए, इन्वायरमेंट को हमें गंदा नहीं करना, बिल्कुल स्टेबल इन्वायरमेंट, क्लीन इन्वायरमेंट जो है पूरा बनाए रखना है। और यहाँ पे इंडस्ट्रीज़ को जब इस्टेब्लिश किया जाएगा तो ऑब्वियसली बात है कि ग्लोबलाइजेशन का कंसेप्ट भी हमें देखने को मिलेगा, है ना। यहाँ से प्रोडक्ट जो बनेगा वो बाहर के देश में जाएगा, बाहर के देश का दे, देश का प्रोडक्ट हमारे देश में आएगा, है ना। तो यहाँ पे आपको, यहाँ पे हम बोलेंगे कि हमारी जो जोग्राफिकल जो एक बैरियर था वो ब्रेक होगा, यहाँ से प्रोडक्ट बाहर को जाएगा, बाहर का प्रोडक्ट प्रोडक्ट जो है हमारे कंट्री में आएगा, ठीक है। तो ग्लोबलाइजेशन को यहाँ पे क्या किया जाएगा, एक प्रमोट किया जाएगा इंडस्ट्रीज़ की डेवलपमेंट होने से, ओके। अच्छा, अब हम बात करते हैं यहाँ पे एक हेल्दी कंपटीशन देखने को मिलेगा, क्योंकि इंडस्ट्री जब एक होगी, दूसरी भी होगी, तीसरी भी होगी, चौथी भी होगी, पांचवी भी होगी, ऐसे कई सारी इंडस्ट्रीज़ होंगी। तो ऑब्वियसली बात है ये जो इसका प्रोडक्ट जो होगा वो एक जेन्युइन प्राइस पे होगा जो कस्टमर को मिलेगा। क्यों? क्योंकि इसको ये होगा कि मैं ज़्यादा जब प्राइस लगाऊंगा तो दूसरी इंडस्ट्री जो है वो इसी प्रोडक्ट को जो है वो सस्ते में बेचेगी, है ना। तो एक हेल्दी कॉम्पिटिशन जो है वो मार्केट में बनता हुआ हमें देखने को मिलेगा। और साथ ही साथ हम बात करते हैं कि एक इन्वायरमेंट जो है इसको भी एक सेफ़ जो है वो रखा जाएगा और इंडस्ट्रीज़ को भी उस हिसाब से जो है वो इस्टेब्लिश किया जाएगा कि इन्वायरमेंट जो है उसका जो है वो ध्यान जो है वो रखा जाए, ठीक है। बाकी हेड क्वार्टर कहाँ पे है इसका, ऑस्ट्रिया। ऑस्ट्रिया में पर्टिकुलर बात को तो विनेवा सॉरी ऑस्ट्रिया में ऑस्ट्रिया में पर्टिकुलर बात को तो वियना में, वियना में, ठीक है। अच्छा, फिर हम बात करते हैं, आ, हाँ फिर हम बात करते हैं कि इसको स्टैब्लिश कैसे किया गया था। 1966 में इसकी स्टैब्लिशमेंट की गई थी। तो United Nation Security Council UNSC इसने रिकमेंडेशन दी थी और इसी की रिकमेंडेशन के बेसिस पे UNGA यूंगा यानी कि यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली जो कि एक ऑर्गन है किसका, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का, तो इसके द्वारा इसको स्टैब्लिशमेंट की गई थी। और हम ये बोलेंगे कि 170 स्टेटों में, सॉरी 170 स्टेट्स जो हैं इसकी मेंबर हैं, ठीक है ना, इसकी मेंबर स्टेट्स हैं, 170 नेशंस जो हैं इसकी मेंबर्स हैं, यानी कि UNIDO के।
फिर हम बात करते हैं सिक्सटी ऑफिस हैं सिक्सटी कंट्रीज़ में इसके, ठीक है। तो ये था इंपॉर्टेंट जो आपके एग्जाम में जो आपको पूछा जा सकता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं यूनेस्को की बात कर लेते हैं। यूनेस्को तो बड़ा ही ज़्यादा आपने सुना होगा, फैमिलियर हो इस टर्म से बड़ा ज़्यादा यूनेस्को है ना, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट किसी को डिक्लेयर कर दिया जाता है, है ना। तो चलो देखते हैं यूनेस्को के बारे में। यूनेस्को की फुल फॉर्म क्या है? United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation, ठीक है, ये इसकी फुल फॉर्म आ जाती है। इसका काम क्या रहता है? जेंडर इक्वालिटी को प्रमोट करना और साउथ अफ्रीका जो है पर्टिकुलर इसको जो है फोकस बनाए रखना, ठीक है। अब हम बात करें, इसका काम यही रहता है कि टीचर्स को ट्रेनिंग वगैरह प्रोवाइड करना, एक एजुकेशन में इम्प्रूवमेंट आनी चाहिए, है ना। एजुकेशन एक जो है बेटर एजुकेशन जो है वो होनी चाहिए, इसलिए टीचर्स को जो है वो ट्रेनिंग वगैरह प्रोवाइड की जाएगी। साइंटिफिक रिसर्च की तरफ जो है वो ध्यान जो है वो लाया जाएगा और हिस्टोरिकल और कल्चरल साइट्स है उनकी प्रोटेक्शन करने की, उनको डिस्ट्रॉय वगैरह जो है वो ना किया जाए, इसे उसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट जो है वो डिक्लेयर कर दिया जाता है, है ना, ताकि उसकी प्रोटेक्शन जो है वो बनी रहे। अब हम बात करते हैं पांच सेक्टर्स जो हैं जिस पे फोकस किया जाता है यूनेस्को के द्वारा, जैसे कि स्मॉल आइलैंड्स जो है, ठीक है, स्मॉल आइलैंड्स के फोकस किया जाता है, उसको प्रोटेक्ट वगैरह जो है वो किया जाता है, ठीक है, उसको भी डिक्लेयर किया जा सकता है यूनिवर्स वर्ल्ड हेरिटेज साइट। फिर हम बात करते हैं लोकल पीपल हो गया, फिर अंडर डेवलप कंट्रीज़ होगी, डेवलपिंग कंट्रीज़ होगी, यूथ हो गया, तो इन सब के ऊपर फोकस रहता है यूनेस्को का। अब हम बात करते हैं इसकी फॉर्मेशन कब फॉर्मेशन कब हुई थी। फॉर्म तो ये 1946 से 4 नवंबर को हुआ था, बट इससे पहले इसको फाउंड किया गया था, तो हम बोलेंगे सिक्सटीन नवंबर 1945 को फाउंड नहीं हुई, फॉर्म नहीं हुई थी, ये फाउंड हुई थी। फॉर्मेशन कब होती है इसकी? एक साल के बाद जाकर 1946 में पर्टिकुलर बात करें तो 4 नवंबर 1946। अब हम बात करते हैं कि पहले क्या हुआ करता था, 195 कंट्रीज़ थी इसकी, इसके मतलब कि जो मेंबर्स थे उसमें से हम बात करें अमेरिका और इसराइल थोड़ी देर के बाद जो है यहाँ से जो है वो बाहर हो जाते हैं। अब माइनस टू कर लो, 195 से कितना बचा, 193 बचा। अब 193 में एक और कंट्री जो ऐड हो गई है वो है यूनाइटेड स्टेट्स, तो 193 प्लस वन कितना बन जाता है, 194। तो आज के टाइम पे आपको 194 कंट्रीज़ जो है वो मेंबर नेशन देखने को मिलती है और 12 एसोसिएट मेंबर कंट्रीज़ जो है वो देखने को मिलती है इसके अंदर, ठीक है। फिर हम बात करते हैं यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट इंडिया में कितनी डिक्लेयर की गई है, 42 की गई है। थर्टी नाइन्थ जो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है वो 2021 में डिक्लेयर की गई थी, रमप्पा टेम्पल, ठीक है, बाकी इसका नाम ये भी आप देख सकते हो। फोर्टीथ जो UNESCO world heritage site declare की गई थी धोलावीरा 2021 में। फोर्टी फर्स्ट जो डिक्लेयर की गई थी हम बात करें शांति निकेतन 2023 में की गई। और फोर्टी सेकेंड जो है वो डिक्लेयर की गई होसाला टेम्पल जो कि 2023 में की गई, ठीक है। तो ये कुछ लिस्ट है इंपॉर्टेंट, ये याद रख सकते हो। बाकी हम बात करें कि कितनी कल्चरल साइट्स हमारे इंडिया में, 34 और 7 जो है वो नेचुरल साइट्स है, तो 34 को प्लस कर दो 7 से कितना बनता है, करके देख लो, आ जाएगा आपका 42, ठीक है।
अच्छा, अब हम बात करते हैं यहाँ पे टॉप जो है वो किसके द्वारा किया गया, इटली के द्वारा। सेकंड नंबर पे चाइना आता है, फिर जर्मनी आता है, फिर फ्रांस आता है, फिर स्पेन आता है, फिर इंडिया आता है। तो इंडिया का सिक्स्थ रैंक रहता है जी, फोर्टी टू साइट्स है, फोर फिफ्टी नाइन साइट्स यहाँ पे देखने को मिलती हैं इटली में, फिफ्टी सेवन चाइना में और फिफ्टी टू जर्मनी में। तो इंडिया का रैंक जो है वो छेवां आता है और टॉप कौन करता है वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में, वो आता है जी Italy in the term of numbers, ठीक है। अब हम बात करते हैं, नेक्स्ट बात कर लेते हैं इंटरनेशनल मैरीटाइम ORGANISATION की, आई, I M O की। तो हम ये बोलें इसकी फॉर्मेशन कब की, की गई थी, सतारह मार्च 1948 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, लंदन। लंदन में बात करूँ तो यूनाइटेड किंगडम में, ठीक है। फिर हम बात करते हैं इसका काम रहता है कि एक फ्रेमवर्क जो है वो तैयार करना कि शिप्स वगैरह जो भी हैं, ठीक है, शिप्स को कैसे रेगुलेट वगैरह किया जाए और सेफ्टी और सिक्योरिटी जो है शिप्स की से, सेफ्टी पे ध्यान देना और सिक्योरिटी पे जो है बनाए रखना, ठीक है। और हम बात करें कि इस चीज़ के ऊपर ध्यान दिया जाता है कि शिप्स वगैरह जो भी चलेंगी वो मैरीटाइम पोल्यूशन वगैरह जो है वो ना करे, सॉरी मेराइन पोल्यूशन जो है ना करे, एटमॉस्फेरिक पोल्यूशन जो है वो ना करे। इस हिसाब से शिप्स को जो है वो डिज़ाइन किया जाएगा और एक ऐसा फ्रेमवर्क बनाया जाएगा कि हम बात करें कि शिपिंग इंडस्ट्री का प्रॉपर एक रेगुलेटरी मैकेनिज्म होगा, ठीक है ना। तो ये सारा हम बात करें, ये सारा इसका ही काम होता है इसी ORGANISATION का, ओके। नेक्स्ट हम बात करते हैं शंघाई कोऑपरेशन ORGANISATION की बात करते हैं। शंघाई कोऑपरेशन ORGANISATION को हम SCO भी बोलते हैं। और हम बात करें इसको पांच कंट्रीज़ जो थी इसने इसको फाउंड किया था 1995 में, ठीक है। तो 1995 में सिर्फ फाउंड हुई थी, फॉर्मेशन नहीं हुई थी। फॉर्मेशन इस ORGANISATION की कब होती है, 1996 में, ठीक है, एक साल के बाद। पर्टिकुलर बात को करता हूँ अगर मैं तो बोलूँगा 26 अप्रैल 1996 में इसकी फॉर्मेशन होती है। फाउंड कब होता है, 1995 में। और फिर हम बात करें कि इसको शंघाई फाइव ग्रुप बोला जाता था, ठीक है। इस समय पांच कंट्रीज़ जो है हम बात करें इसमें ऐड हुई हैं, तो ऑब्वियस सी बात है इसको शंघाई फाइव ग्रुप के नाम से जाना जाता था। बाद में इसका SCO नाम पड़ता है, वो कब पड़ता है वो भी हम आगे देखेंगे। फिर क्या होता है जी, 1996 के बाद कई सारी कंट्रीज़ जो हैं शंघाई फाइव ग्रुप के अंदर जो है वो ऐड होती हैं। 2001 में क्या होता है, उज़्बेकिस्तान ऐड होता है फाइनली। और जब उज़्बेकिस्तान 2001 में ऐड हुआ तो शंघाई फाइव ग्रुप से नाम चेंज होकर बन जाता है शंघाई कोऑपरेशन ORGANISATION, जिसको आप बोलते हो SCO, ठीक है। तो उसका SCO नाम पड़ गया। और हम बात करें ये शंघाई कोऑपरेशन ORGANISATION जो है इसकी फॉर्मेशन या अनाउंसमेंट कब कर दी जाती है, वो भी चाइना में की जाती है 15 जून 2001 में। और चार्टर भी साइन किया जाता है 2002 में, ठीक है। बाकी हम बात करें इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है जी, बीजिंग में, ठीक है। अब शंघाई मत समझना कि शंघाई में इसका हेडक्वार्टर होगा, इसका हेडक्वार्टर बीजिंग यानी कि चाइना में है, ठीक है। अब मेंबर्स की मैं बात करूँ तो उसके बात करूँ तो हम ये ये देख लिया हमने इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे, बीजिंग में। फिर हम बात करें आठ मेंबर नेशंस हैं, कजाकिस्तान, ये सारे में स्थान है, Kazakhstan, Pakistan, Uzbekistan, Kyrgyzstan, Tajikistan, India, China, Russia, ठीक है। ये कुछ मेंबर नेशंस हैं शंघाई कोऑपरेशन ORGANISATION के। और चार ऑब्जर्वर स्टेट्स हैं जैसे मंगोलिया, ईरान, बेलारूस, अफगानिस्तान, ठीक है।
फिर हम बात करते हैं कि इंडिया और पाकिस्तान जो है इसके फुल मेंबर फुल मेंबर्स हैं। इंडिया पाकिस्तान 2017 से बनाया गया क्योंकि समिट हुई थी 2017 में। उस समय इंडिया और पाकिस्तान को फुल मेंबर जो है वो बना दिया गया था शंघाई कोऑपरेशन ORGANISATION का। और उस समय जो है हम बात करेंगे वो समिट हुई कहाँ थी? अफगानिस्तान। अफगानिस्तान में एक पर्टिकुलर बात करें तो अस्ताना में हुई थी, ठीक है। बाकी शंघाई कोऑपरेशन ORGANISATION जो एक पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, एक मिलिट्री ORGANISATION है जिसका काम क्या रहता है, पीस, सिक्योरिटी और स्टेबिलिटी जो है पर्टिकुलर एक रीजन में जो है वो बनाई जा सके, ठीक है। बाकी आपको पता है कई सारी यहाँ पे आपको शंघाई कोऑपरेशन ORGANISATION के अंदर कई सारी आपको मैरीटाइम एक्सरसाइज देखने को मिलती है, है ना। वैसे बायलेटरल, ट्राइलेटरल एक्सरसाइज कहीं देखने को मिलती है ना, वो सब कुछ आपको पता है। बेसिकली वो एक पीस, एक सिक्योरिटी जो है, स्टेबिलिटी जो है पर्टिकुलर रीजन्स में जो है वो बनाई जा सके, तभी जाके इस टाइप की चीज़ें जो है वो हमें एक्टिविटीज़ जो है वो देखने को मिलती है। फिर हम बात करते हैं BRICS की बात कर लेते हैं। अब BRICS जो है बेसिकली इसका काम यही रहता है कि जो हमारे डेवलपिंग नेशंस हैं उनकी ग्लोबल इकोनॉमी जो है उन पे इंप्रूवमेंट वगैरह जो है वो ला सके, मतलब कि उनकी इकोनॉमी इस टाइप से डेवलप की जा सके, जब उसको कंपैरिजन किया जा सके डेवलप नेशंस के साथ तो अच्छे से हम बात करें उनकी भी इकोनॉमी जो है वो बेटर हो, हो as compare to develop nation से। जैसे अमेरिका हो गया है ना, यूके हो गया, इस टाइप के नेशन से उनकी भी जो इकोनॉमी जो है वो भी अच्छे से जो है वो डेवलप हो सके, इसलिए इनकी इकोनॉमी में जो है इम्प्रूवमेंट लाया जाता है BRICS के द्वारा। और फिर हम बात करें इसके अलावा जो है BRICS क्या करता है, पीस, सिक्योरिटी, कॉपरेशन, ये सब पे भी ध्यान देता है, सबको ही प्रमोट करता है। बाकी BRICS को अगर आप देखो ये B R I C S, अब ये बी पे आपको ब्राज़ील है तो बी पे ब्राज़ील का ही आपको फ्लैग देखने को मिलता है, यहाँ पे रशिया का फ्लैग, यहाँ पे इंडिया का फ्लैग, यहाँ पे चाइ-, चाइना का, यहाँ पे साउथ अफ्रीका का फ्लैग देखने को मिलता है, ठीक है। बाकी हेड क्वार्टर BRICS टावर। फिर हम बात करें BRICS का जो टर्म थी ये कॉइन किसके द्वारा की गई थी, जिमो, जिम ओ नील जो है इनके द्वारा की गई थी। उस समय चेयरमैन थे असेट मैनेजमेंट 2001 में, तो असेट मैनेजमेंट जो है उनके चेयरमैन थे तो 2001 में तब जाके इनके द्वारा टर्म जो है BRICS कॉइन की गई थी। और BRICS की फॉर्मेशन कब की जाती है, सितंबर 2006 में। उस समय यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का सिक्सटी फर्स्ट सेशन था जब BRICS की फॉर्मेशन की जाती है। तो हम ये बोलेंगे पहले BRICS को BRICS नहीं बोला जाता था, पहले BRICS को सिर्फ ब्रिक बोला जाता था। Brazil, Russia, India, China. South Africa बाद में जो है वो ऐड होता है ब्रिक में, तो फिर वो बन जाता है BRICS से क्या बन जाता है, BRICS बन जाता है। तो एस आ गया आपके साउथ अफ्रीका का। अब पहली समिट की मैं बात करूँ तो BRICS की कहाँ पे हुई, रशिया। रशिया में पर्टिकुलर जगह आप देख सकते हो यहाँ पे हुई, 16 जून 2009 में हुई। सेकंड समिट जो है ब्राज़ील में हुई, ठीक है। फिर हम बात करते हैं थर्ड समिट जो है वो इंडिया में होती है और फोर्थ समिट जो है वो ब्राज़ील में होती है। इस समय जो है न्यू डेवलपमेंट बैंक की फॉर्मेशन होती हुई देखने को मिलती है। और न्यू डेवलपमेंट बैंक का काम यही रहता है कि कभी BRICS के जो मेंबर नेशंस हैं उनके फ़ंड की अगर कमी होगी तो उस समय ये डेवलपमेंट बैंक जो है उनको फ़ंड जो है वो प्रोवाइड करेगा उस इमरजेंसी सिचुएशन से बाहर निकलने के लिए। फिर हम बात करते हैं कि यहाँ पे union of South American Nations उनको भी इनवाइट किया गया था। मतलब कि साउथ अमेरिका जो कॉन्टिनेंट आप देखते हो वहाँ पे हमारे जितने भी नेशंस हैं साउथ अमेरिका के वहाँ पे उनको भी जो है यहाँ पे बुलाया गया था, इनवाइट किया गया था।
अच्छा, फिर हम बात करते हैं, आगे चलते हैं। सेवन समिट रशिया में होती है, इस समय एस सी ओ जॉइंट समिट देखने को मिलती है, यानी कि BRICS और एस सी ओ की जॉइंट समिट देखने को मिलती है। एट समिट हमारी जो है वो इंडिया में हुई, उस समय BRICS ये BRICS और बिम्स्टेक जॉइंट समिट देखने को मिलती है। और फिर हम बात करते हैं बारहवीं समिट जो है रशिया में हुई, तेरहवीं समिट जो है इंडिया में होती 2021 में, चौदहवीं समिट जो है वो चाइना में होती 2022 में, और इस बार की फिफ्टीन समिट कहाँ पे हुई, साउथ अफ्रीका, जो कि 2023 में देखने को मिलती है। ठीक है, तो यहाँ से हमारा BRICS भी जो है वो कंप्लीट हो जाता है। हमने BRICS के बारे में देखा और हमने S C O Shanghai cooperation organisation इसके बारे में भी देखा, फिर हमने इंटरनेशनल मैरीटाइम ORGANISATION के बारे में देखा, फिर हमने उसके बाद आ, उसके बाद फिर हमने UNESCO के बारे में देखा, फिर उसके बाद हमने United Nation Industrial Development Organisation के बारे में देखा। ठीक है, तो इतना ही रखते हैं, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। और जाते आते मैं वही चीज़ बोलूँगा कि Instagram में जाके फॉलो कर लो, क्योंकि Instagram में हम जो भी करंट अफेयर्स आपके होते हैं वहाँ पे सब पोस्ट किए जाते हैं जो भी इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए। ठीक है, बाकी मेरे Instagram अकाउंट में भी फॉलो करना चाहो वहाँ भी कर सकते हो, लिंक्स आपको दोनों के मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन पे। ओके, चलो इतना रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। बाय।